फ्रेंड्स, यदि आप एक वॉशिंग मशीन परचेज़ करना चाहते हैं तो आपके मन में काफ़ी सारे डाउट ये रहते हैं कि कौन सा ब्रांड का वॉशिंग मशीन लेना चाहिए, किसकी जो सर्विस है वो काफ़ी ज़्यादा बेटर है। कुछ लोग ये भी सोचते हैं कि आफ्टर सेल सर्विस किसकी बेटर रहेगी, वही वॉशिंग मशीन हम चूज़ करेंगे। और यहाँ पे कुछ लोग ये सोचते हैं कि वॉशिंग की जो क्वालिटी है ये बेटर होनी चाहिए, कंपनी चाहे कोई से भी हो, सर्विस आफ्टर सेल सर्विस कैसे भी हो, चार पाँच साल तो कुछ भी टेंशन नहीं होगी। तो ये सारी चीज़ें काफ़ी सारे क्वेश्चन रहते हैं आप सभी के माइंड में। तो आज के इस वीडियो में मैं सभी क्वेश्चन का आंसर आपका देने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। नमस्कार दोस्तों, मैं हिमांशु आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Prime TV Tech में। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जल्दी सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस हम जैसे ही अपलोड करें आप उन्हें सबसे पहले देख सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। और फ्रेंड्स, हमारे नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, हिमांशु रघुवंशी। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, उसमें क्लिक करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आपके जितने भी क्वेश्चंस होते हैं सभी का आंसर उस चैनल में आपको मिलने वाला है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, मैं आप सभी को बता देता हूं कि वॉशिंग मशीन वैसे तीन टाइप में आपको देखने को मिलती है। वैसे जनरली वॉशिंग मशीन दो टाइप की होती है, एक Semi Automatic होती है, एक फुल्ली Automatic होती है। तो Semi Automatic में आपको सिंगल टाइप वॉशिंग मशीन देखने को मिलती है, सभी ब्रांड के आपको लगभग लगभग सेम फीचर्स के साथ में आपको वॉशिंग मशीन देखने को मिलती है। वहीं पर बात करते हैं यदि फुल्ली Automatic में, तो फुल्ली Automatic में आपको दो टाइप की वॉशिंग मशीन देखने को मिलती है, एक होती है टॉप लोड और एक होती है फ्रंट लोड। तो जैसे कि यदि बात करते हैं जो टॉप लोड की, तो टॉप लोड में आपको ऊपर साइड से आपको यहाँ पे कपड़े यानी गेट का ऑप्शन ऊपर साइड रहता है, यानी डोर जो रहता है उसका ऊपर साइड में रहता है, और साथ में ऊपर साइड से आपको कपड़े उसमें डालने पड़ते हैं। जो फ्रंट लोड होता है तो फ्रंट लोड में आपका फ्रंट साइड में आपको डोर देखने को मिलता है और फ्रंट से ही आपको उसमें कपड़े डालने पड़ते हैं। अब यहाँ पे थोड़ा सा और यदि डिटेल से यदि बात करें तो आपके जो semi automatic washing washing machine होती है और जो फुल्ली Automatic Washing Machine होती है, ये क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज आपके यहाँ पे रन करती है। और फ्रेंड्स, जो आपका Front Load Washing Machine होती है तो Front Load Washing Machine में आपको टम्बल वॉश देखने को मिलती है, यानी कि एक प्रकार से अपन बोल सकते हैं उसको धोबी पछाड़ वॉश। तो उसमें क्या होता है, जैसे कि धोबी वॉश करते हैं कपड़ों को उठा करके ऐसे जो पटकते हैं, तो सेम वही तरीका इसमें यूज़ किया जाता है। आपके जो कपड़े होते हैं पूरा इस टाइप से पूरा सर्कल में राउंड राउंड पूरा आपका जो कपड़ा होता है, यानी कि ऊपर जाता है फिर नीचे गिरता है, फिर ऊपर जाता है फिर नीचे गिरता है, तो उसको धोबी पछाड़ वॉश कह सकते हैं। तो यहाँ पे कौन सी वॉशिंग मशीन में आपको जो वॉशिंग क्वालिटी है ये बेटर मिलेगी, तो फ्रेंड्स सबसे पहले बात करते हैं Semi Automatic की। तो Semi Automatic में क्या होता है कि आपका जो वॉशिंग साइकिल होता है यहाँ पे सिंपल होता है कि आपको इसमें दो साइड आपको देखने को मिल जाते हैं। एक साइड आपका जो होता है ड्रम होता है देखने को मिलता है, जहाँ पे आपका जो कपड़े हैं वो वॉश होते हैं। दूसरे साइड में आपको एक और ड्रम देखने को मिलता है जहाँ पे आपके जो कपड़े हैं रिंस होते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपका क्या होता है कि यहाँ पे Semi Automatic फीचर ये है कि यहाँ पे आपको पहले कपड़े डालने हैं उसमें, तो यहाँ पे आपको वॉश होंगे एक साइड में, फिर वहाँ जब वॉश की जो तो जो वॉश की जब प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है, इसके बाद में आपको कपड़े निकाल करके आपको रिंस के लिए डालने पड़ते हैं। तो वहाँ पे वो स्पिन होगा और फिर वहाँ पे उसका जो कपड़ा, जो पानी है कपड़ों का, वो निकल जाता है। तो यहाँ पे ये Semi Automatic फीचर में आपको ये देखने को मिल जाता है। फ्रेंड्स, तो बात करते हैं यदि इसकी वॉशिंग क्वालिटी की, तो यहाँ पे वॉशिंग क्वालिटी हम उतनी अच्छी नहीं बोल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे नॉर्मल आपका जो देखने को मिलता है, इसका जो ड्रम होता है Semi Automatic का, पूरा प्लास्टिक का ड्रम होता है। और यहाँ पे जो वॉशिंग क्वालिटी है, इसके आरपीएम भी इतना ज़्यादा नहीं होता, जिस कारण से आपको उतनी अच्छी क्वालिटी नहीं मिल पाती है वॉशिंग की कपड़ों की। तो वहाँ पे बात करते हैं यदि हम टॉप लोड की, तो टॉप लोड में फ्रेंड्स यहाँ पे Fully Automatic Washing Machine होती है। यहाँ पे आपको ज़्यादा केवल कपड़े डालने होते हैं। यहाँ पे ऑटोमेटिक ही वॉशिंग मशीन जो है आपके पानी ले लेती है और ऑटोमेटिक ही जो इसमें सर्फ डालते हैं वो कपड़ों में मिल जाता है और कपड़े ऑटोमेटिक इसमें गलते हैं और धुलते हैं और फिर यहाँ पे पानी पूरा इन कपड़ों का निकल जाता है। यहाँ पे आपके कम से कम 80, 70 से 80% जो कपड़े हैं आपके इसमें सूख जाते हैं। और साथ में यहाँ पे फिर आपका जो इसके बाद में पूरा पानी निकल जाता है, तो आप जो कपड़े होते हैं हवा में डालने होते हैं, तो वहाँ पर थोड़ी देर हवा लगने पर कपड़े काफ़ी ज़्यादा हद तक सूख जाते हैं बहुत ही जल्दी। तो यहाँ पे यदि बात करते हैं टॉप लोड के वॉशिंग क्वालिटी की, तो वॉशिंग क्वालिटी यहाँ पे फ्रेंड्स आपको ऐसी देखने को मिलती है। यदि आप नॉर्मल यूज़, जैसे कि आप ऑफिस जाते हैं डेली और ऑफिस से घर आते हैं, तो यहाँ पे जो कपड़े हैं आपके कम गंदे होते हैं, थोड़ा बहुत गंदे होते हैं। डेली यूज़ के कपड़े आप उनको वॉश करते हैं तो यहाँ पे क्वालिटी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। फ्रेंड्स, लेकिन बात करते हैं यहाँ पे जो कपड़े ज़्यादा गंदे होते हैं, जैसे कि आप बच्चों को देखे होंगे कि बच्चे यहाँ पे जो जाते हैं, जो ड्रेस वगैरह स्कूल ड्रेस जो होती है उनके, वो पहन के जाते हैं तो स्कूल में खेलते हैं और यहाँ पे मिट्टी वगैरह लगती है, काफ़ी ज़्यादा बच्चों के कपड़े जो है गंदे हो जाते हैं। तो वहाँ पे इन कपड़ों की यदि बात करें वॉशिंग क्वालिटी की, तो यहाँ पे उतनी अच्छी वॉशिंग क्वालिटी आपको देखने को नहीं मिलती है, क्योंकि बच्चों के कॉलर वगैरह में काफ़ी ज़्यादा मैल इकट्ठा हो जाता है और यहाँ पर तो ये कपड़े काफ़ी ज़्यादा गंदे हो जाते हैं। और इनको साफ़ करने में आप यदि वॉशिंग मशीन में इसे साफ़ करते हैं तो यहाँ पे थोड़ा बहुत मैल कहीं ना कहीं पे कपड़ों में रह जाता है, तो उतनी अच्छी क्वालिटी नहीं मिल पाती। तो फिर इसको आपको रब करना पड़ता है, तभी इसका जो जो मैल है पूरी तरीके से साफ़ हो पाता है। लेकिन यहाँ पे एक और बेनिफिट देखने को मिल जाता है Top Load Washing Machine में, इसमें जो आपके ऊनी कपड़े होते हैं, यानी कि ठंड यानी सर्दी वाले जो कपड़े होते हैं, ये काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पे वॉश हो जाते हैं। साथ में यहाँ पे इनका जो सूखने का यदि मैं बोलूँ तो यहाँ पे 90% तक ये कपड़े सूख जाते हैं, क्योंकि ये कपड़े ऊनी कपड़े होते हैं, इनके जो रेसे होते हैं थोड़ा सा बड़े और मोटे होते हैं, जिस कारण से इनका जो वॉशिंग क्वालिटी है काफ़ी अच्छी आपको देखने को मिल जाती है Top Load Washing Machine में। और साथ ही साथ में इनका जो सूखने की यदि बात करूँ तो 90% कपड़े बहुत ही जल्दी वॉशिंग मशीन में सूख जाते हैं। तो ये अच्छा बेनिफिट आपको देखने को मिल जाता है Top Load Washing Machine का। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं Front Load Washing Machine की। तो जो Front Load Washing Machine है आपकी Top Load Washing Machine के कंपैरिजन में ज़्यादा बेटर होती है, क्योंकि इसमें जो वॉशिंग क्वालिटी होती है ये आपको ज़्यादा देखने को मिल जाती है। साथ में इसमें आपको एक और एडिशनल फीचर देखने को मिल जाता है।
हॉट वाटर का। तो फ्रेंड्स हॉट वाटर में आपने देखे होंगे काफ़ी ज़्यादा जो मैले कपड़े होते हैं इनको पुराने टाइम पे गर्म पानी में डाला करते थे। तो गर्म पानी में डालने से क्या होता है, जो मैल होता है काफ़ी जल्दी निकल जाता है। तो ये रीज़न होता है हॉट वाटर का, वो मतलब जो फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन होती है तो यहाँ पे हॉट वाटर के कारण से आपके जो काफ़ी ज़्यादा मैले कपड़े हैं ये ज़्यादा बेटर क्वालिटी से साफ़ होते हैं। यहाँ पे एक प्लस पॉइंट देखने को मिल जाता है आपको। तो यहाँ पे आपका जो वॉशिंग की क्वालिटी है ये भी बेटर हो जाती है। और इसमें आपको जो कपड़े सूखने की यदि बात करूँ तो यहाँ पे 90 से 95 परसेंट आपको जो कपड़े हैं काफ़ी ज़्यादा इससे सूखे हुए निकलते हैं। तो यहाँ पे ये बेनिफिट मिल जाता है। तो फ्रेंड्स फाइनली कंक्लूजन की यदि बात करें कि कौन सा वॉशिंग मशीन लेना चाहिए आपको, तो यहाँ पे यदि आपका जो बजट है 10 से बारह हज़ार रुपये तक का बजट है आपका, और यहाँ पे आपको यदि चाहते हैं आप कि एक वॉशिंग मशीन परचेस करना, तो और आपकी जो फैमिली है वो पाँच से छः मेंबर की है, सात मेंबर की है, तो यहाँ पे आपके लिए बेटर रहेगा यदि फर्स्ट टाइम आप वॉशिंग मशीन परचेस करना चाहते हैं तो आप semi automatic washing machine purchase करें। तो Semi Automatic मशीन में आपको यहाँ पे थोड़ा बहुत जो फंक्शन है यहाँ पे आपको खुद से कुछ मेहनत करनी पड़ती है। पूरा टाइम आपको मशीन में, पूरा ऑटोमेटिक मशीन नहीं होती है, थोड़ा सा आपको कपड़े वॉश होने के बाद में खुद से निकाल करके आपको रिंस यहाँ पे करना पड़ता है। तो यहाँ पे आपके लिए फर्स्ट टाइम यदि आप यूज़ करना चाहते हैं और आपका बजट जो है दस से बारह हज़ार रुपये तक का है और फैमिली आपकी थोड़ा सा बड़ी है, तो यहाँ पे आप बेटर रहेगा कि आप चूज़ करें एक Semi Automatic Washing Machine. और फ्रेंड्स यदि आपका जो बजट है पच्चीस हज़ार रुपये तक का है, पच्चीस हज़ार से ऊपर का बजट है, तो यहाँ पे आप चूज़ कर सकते हैं फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन। तो यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। जितने ज़्यादा आप पैसे इन्वेस्ट करेंगे उतने अच्छे अच्छे फीचर्स वाला आपको फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन देखने को मिल जाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं आपको कुछ सजेस्ट करूँगा वॉशिंग मशीन जो है, तो डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको कुछ लिंक मिल जाएंगे, तो आप इनमें से भी किसी भी वॉशिंग मशीन को चूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा, और इनमें से आप कौन सा वॉशिंग मशीन परचेस करना चाहेंगे ये भी मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक तो करिएगा ही, साथ में अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर के साथ वीडियो को share जरूर करिएगा। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जल्दी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस हम जैसे ही अपलोड करें आप उन्हें सबसे पहले देख सकें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।